तो फाइनली सामसंग ने सितंबर का सिक्योर्टी पैच अपडेट रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है तो आज के इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी मैं देने वाला हूँ साथ ही ये भी बात करेंगे कि सामसंग के किनकिन डिवाइसेस में हमें सितंबर का सिक्योर्टी पैच अपडेट देखने को मिलने वाला है तो सारी जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूँ तो वीडियो को अंदर तक देखिएगा और लाइक कर दिजिएगा अस वीडियो को लाइक टार्गेट हमनों रखते हैं सामसंग ने जर्मनी में रोलाउट किया है बात करें अपडेट फाल की तो 2816.17 MB का अपडेट है सितंबर 2022 का हमें लेटेस्ट सिक्योर्टी पैच मिल जाता है जो कि इससे फहले सामसंग ने सिर्फ एस 22 सीरीज में ही जो सितंबर का सिक्योर्टी पैच अपडेट था वो रोलाउट किया था जिसमें 1UI 4.1.1 के फीजर्स भी रोलाउट किये थे तो फाइनली एस 21 सीरीज के लिए जो अपडेट है वो रोलाउट किया जा रहा है और इस अपडेट में सामसंग ने डिवाइस की सिक्योर्टी को इंप्रूफ किया है साथ में डिवाइस की स्टेबिलिटी को इंप्रूफ किया गया है bugs को fix किया गया है, कुछ features को add किया गया है और device की performance को भी improve किया गया है और ये जो update है भी Germany में rollout किया जा रहा है और बहुत ही जल्द Samsung इंडिया में भी rollout करने वाला है A21 series के लिए September का security patch इसके बाद इसी महीने हमें 1UI 5.0 का beta update भी देखने को मिलने वाला है A21 series के लिए इसके अलावा बाद करने की किन-किन devices में हमें सितंबर का security patch update देखने को मिलेगा तो जिन भी devices में Samsung हर महीने security patch का update देता है जो Samsung के A series के devices हो गया है A22 series, A21 series, A20 series, Samsung A20 FE, A21 FE, Samsung Note 10 Lite, A10 Lite, Samsung A52, A52S 5G, A53 इन सभी devices में update देखने को मिलेगा और जिन भी devices में भी June का security patch रन कर रहा है और वो devices Samsung की quarterly update list में है उन devices में भी हमें जो latest सितंबर का security patch update है वो देखने को मिलने वाला है तो देखते हैं Samsung future में क्या करता है और भी गर कोई new जाती है या फिर update आता है तो आपको मेरे चैनल पर information देखने को मिल जाएगी तो चैनल को subscribe करके बिल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा मैं मिलता हूँ आप से next video में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम